ओम शान्ती बिभी जी, ओम शान्ती, ओम शान्ती, सान्तुर्ण की नगरी में हमारी आदरनी अमीठी बिभी जी का बहुत पहे दिल से स्वागत हैं। चानपुर की नगरी में गर्ण्यदादी की ज स्वागत है, स्वागत है दीजी का और स्वागत हमारी आदर में दीजी चंडीगण रिप्रिट सेंटर रिप्रिट की डारेक्टर है और ग्यान की बहुत जहराई उनके अंदर है और बहुत अच्छी-च्छी योगभट्टियां भी कराती हैं पांटाबू में दीजी की बहुत अच्छी-च्छी लाते हम समने सुनी हुई है और हम चाहेंगे कि पिछले 40 वर्षों से दीजी अपने पमर्फित रूप से शिवाबा की तेवा में है और बहुत ज्यान की गहराई हैं आपके अंदर तो हम निखी दीजी से चाहेंगे कि आप सभी राइवाय ने उनका लाव लेंगे तो हम दीजी सेलवोट करते हैं अपने ज्यान रत्नों से हम सभी तो अन्ग्रहित करें आजनी दीजी की ओम शांती ओम शांती ओम शांती अंची का सभी तो अ केंसा दो धुझे अट्छा सऻब्सक्राती मैं हैं ऑदिधाले सभी देक दोगो हम यतटनु हैं अज्यां इस तो हम शांती आव कर ने समन्मनरों ने ब्सलांती है порाइं अच्छा लग रहा निखना स्दमिन, अजेल ख़गे लू बैठे बैठे भी कांपिर वालों से मुलाकाट हो रही है, यह ऐसा करोना का खक्रा आया, प्रामों के परिवार को और मुदीख लाया, जिनके पास वैसे कभी नहीं पॉंचे, उनके पास भी अभी इन साइंस के साधनों से पॉंच रही है, मुलाकाट हो रही है, हमारा तो ब्राह्मन परिवार, इस कोरोना ने और नजदीख ला दिया, वीजी जी आवाज कम आ रही है, ज्यादा मिल वाएं, आपके रहे आवाज कमारे, अच्छा, इस तो माई हो गए है, और फुल आवाज है, इस टेक्निकल देखे, उदर से भी कम आ रही है, हम आ रही है, थोड़ा स्लो है, अब भी जह रहे है, कम आ रही है, इस तो माईक लगाया और फुल आवाज चलाया, आच्छा, इस तो आखिश वेता देखो, कम्प्यूटर में कोई टेक्निकल चीज हो, एक मिनिट वेट करते हैं, तो आवाज बढ़ जाए, हा तो आवाज चीज बाटाया, हां मिनिट अभी थीक है, थोड़ा सा, हां कुछ बढ़ा है, वज़ थीक है तो आवाज थीक है, ऐच अम शांती दीदी, थीक है अम शांती थीक है अभी। साइंस के साथ नों की बलिहारी है, जो हम ब्राह्मनों की आपस में मुलाकात भी कराई, और सब को स्ववनती के लिए अच्छा चांस बावा और ड्रामा ने दिया है, और हमारी अर्चना बेंजी ने बहुत अच्छा टॉपिक दिया, हमको तो बहुत पसंद आया ये टॉपिक, और अर्चना बेंजी भी अमारी बहुत मेशीप नई ही सब की उनती का इतना ध्यान रिखते हैं, और सब को आगे बढ़ाने के लिए इतनी मेनत करते हैं, कानपुर के भाई भेने होत लग्की हैं जो ऐसी दीदी आप सब को मिली हैं, आपकी उनती के लिए प्रोग्राम बनाती रहती हैं, ख़स ये जो विशे लिया है असुरक्षा, वैसे तो प्रामनों के लिए अभी अभी भी सब दर्व से समाचार यही आ रहे हैं, कि ब्रामन डरे हुए नहीं हैं, दुनिया वाले तो एकदम डर की भाई की असुरक्षा की कुर्सी पर बैठे हैं, भाई से खा रहे हैं, भाई में चल रहे हैं, एकदम असुरक्षा की भावनाओं से अपने रिष्टेदारों से मिल रहे हैं, असुरक्षा से कमा रहे हैं, आफिस जा रहे हैं तो भी डर रहे हैं, अपनी शौप खोल रहे हैं तो भी डर रहे हैं, कोई राज कर रहा है, कोई दौलत मंद है पर इस समें सब डरे हुए हैं और बाबा ने हमें निर्भे बना दिया है ऐसे में मुझे एक वुट्टान दिया डाता है कांस और क्रेश्न का ऐ तो सारी हमारी कहानी कहते हैं कि कांस ने देव की के पहले खे बच्चे मार दिये सात्वीं तो देवी बताते एवड़ गई और जब-जब बच्चा होता था देव की अती डरी होती थी और कांस निर्भय था उसको विश्वास था कि बच्चा होगा और मैं मार डालूंगा मेरा काल मर जाएगा परन्तु जब आठवां बच्चा आना था तो आठवां बच्चा वो तो सुना हुआ था उसने मेरा काल आ रहा विश्णु आ रहा और आठवां जब पैदा होने की बारी थी तब देव की निश्चिन्त थी और कंस का बताते हैं इतना डरा हुआ है इतना डरा हुआ है जो हर चीज में उसको विश्नु दिखाई दे रहा हर घड़ी डर डर के दोडता है पानी पीने लगता है डर के फैंक देता है इसमें विश्नु है सोने लगता हूँ ठूटके खड़कियां बंद करता है विष्णु आरा विष्णु आरा विष्णु आरा विष्णु आरा कहीं शंक दिखता है कहीं चक्र दिखता है कहीं गदा दिखती है डर डर के डॉड रहा है उसका डर देख करके उपर आसमान में सीन दिखाते हैं उसमें यह आसमान में नारद और विष्नु का समवाद होता अब नारद विष्नु से पूछता है भगवन पॉत भगवानी कहते हैं यह क्या यह तो आपको इतना याद कर रहा है और जो आपको इतना सांसों सांस याद करता है, उसको तो आपकी प्राप्ती हो जाती है, और देव की तो निश्चिंत है, यह क्या सारे नीचे लीला चल रही है, तब कहते हैं उसको उत्तर मिला, कि इस समय संस मुझे याद तो कर रहा है, और कैसे याद कर रहा है, डर के याद कर रहा है, डर के क्यों याद कर रहा है, क्योंकि पाक बहुत किये, और किस रूप में याद कर रहा है, दुश्मन रूप में याद कर रहा है, तो जवाब दिया उसको भगवान ने, कि अब मैं ज़िए धरती पर जाऊंगा तुसे, और सबसे मिलूंगा, लेकिन जो मुझे जिस रूप में याद कर रहा हैं, उसे उस रूप में मिलूगा, मुझे गोपियां भी याद कर रही हैं, लेकिन मित्र रूप में याद कर रही हैं, मुझे रिशी मुनि भी याद कर रहे हैं परंतु भगवान के रूप में याद कर रहे हैं मुझे कंस भी याद कर रहा है परंतु दुश्मन के रूप में याद कर रहा है तो जाओंगा धर्स्ति पर गोपियों को मित्र रूप में मिलूँगा रिशी मुनियों को पगवान रूप में मिलूँगा और कंस जब सामने आएगा मैं किसी का दुश्मन बनता तो नहीं हूँ लेकिन जब भी वो मेरे सामने आएगा वो मुझे अपना दुश्मन ही देखेगा और उसको मुझसे वही प्राप्ती होगी जो किसी को दुश्मन से वहती है वो मारा जाएगा तो आज लोग डरे हुए हैं उसी हालात से विनाश के सीन सामने हैं और उसी विनाश के सीन में हम बाबा के बच्चे स्वर्ग देख रहे हैं बाबा को जैसा पहला सक्षरकार हुआ विष्णू चदुर्गुच तत्वम यही तोमो फिर विनाश दिखाया पर बाबा को वो पका हो गया है मैं विष्णू बनने वाला हूँ तो जितने बाहर हालात जटिल होते जाते हैं उतना हम निर्भय होते जाते हैं क्या सोच सोच के निर्वे होते जाते हैं हमें इस विनाश में अपना दुशमन नहीं दिखरा इस विनाश में हमें मौत नहीं दिखरे हमें तो इस विनाश के पीछे अपना स्वर्णिम संसाल दिखरा तो हम ब्राह्मनों को जाच करनी होगी अपनी तीसरी आँख की कि तीसरी आँख से हम देखेंगे तो कल्योगी नजारे नई सत्योगी नजारे दिखाई देंगे बावा ने एक मुगली में काथ आंत में क्या होगा एक तरफ विनाश के नगाडे होंगे दूसरे तरफ स्वर्ग के नजारे होंगे एक तरफ हाहा कार होगी दूसरे तरफ जै जै कार होगी लेकिन वो जै जै कार किनको फील होगी जिनोंने समय पर आए हुए इश्वर का पुरा लाब लिया है जैसे वरे तंट बताते हैं कि जब जब मुसीबत आई कैसे भगतों की रक्षा हुई क्योंकि मुसीबतें दराते हैं बिमारियां दराते हैं मौत दराती है अपमान दराता ऐसे कई चीज़ें जिनसे आसुरक्षा लगती है देहे की आसुरक्षा है इसको बिमारी ना आ जाए इन देहे को मौत ना आ जाए या डरते हैं कोई हमारा अपमान न कर दे या फिर कोई बहुत इच्छाएं किसी ने रखी हुई है इतना चाएं तो इुक्षाएं ना पूरी हुने का भी डर होता है जिसी ने बहुत समान जमाकर के रखा हुआ है बहुत जमाक़ लिया हुआ है वो भी तरता है कि काई कोई चोरी ना कर ले वे जिसने कुछ रखा ही नहीं है उसकी क्या चोरी हो जाएगी एक माता अपने पोते को बार बार कहती थी हरी दुआर ले चल गंगाना आके आओ मरने से पहले एक दिन उसके पोते ने प्रोग्राम बना दिया इतना टाइम से माता कह रही लेके चल पड़ा उसको हरी दुआर जाने लगा आदे रास्ते मैं कहती वापिस्टल वापिस्टल, वापिस्टल अरे माता हुआ क्या इतने टाइम से कह रही थी हरी दुआर चल, हरी दुआर चल अभी क्या हुआ जब बहुत पूचा तो उसने बताया कि मैं अपनी पेटी को ताला तो लगा के आई हैं तो ताला लगाने के बाद उसको खींचना भूल गई कहीं वो खुल गया किसी की हाथ आगई मेरी पेटी तो गंगा तो भीर भीन आया जाएगा तुम वापिस्टल तो जमा किया हुआ था तो डरती रही डरती रही तो ये भाई मेरे पन का भाई होता है अटेच्मेंट जहां है उतना भाई है मेरा मेरा जितना है उतना भाई है ये दराता है हमको हम ब्रामन इससे पार हो गए हैं और श्रीमत पर पुन्य की पूंजी जमा कर रहे हैं श्रीमत के बस जितने आग्याकारी है ना सिर्फ आग्याकारी है लेकिन निश्चे बुद्धी है निश्चे किस-किस पर है अपने पुन्ने कर्मों पर भी निश्चे है कि हमने करम कमाए है लोगोंने दौलत कमाई होगी डिगरियां कमाई होगी पोजीशन कमाई होगी दॉलत साथ नहीं देती है, बड़े बड़े दॉलत वाले नोटों की बोरियां भरके सड़कों पे निकलेंगे ऐसा टाइम आएगा, अन का दाना खाने को नहीं मिलेगा, मिलेगा तो जहरीला, साएंगे और मर जाएंगे, ऐसे बाबा के महावाद के मिले हुए हैं, लेकिन हम अपने जो पुन्ने कमाएं हैं, वो हमें निश्चिन्त रखते हैं, हम तो जमा करते ही नहीं सब सफल कर देते हैं, एश्वरी एकारे में, तो फिर डर किस बात का, साथ ही चाहिए पूरा-पूरा निश्य बुद्धी, निश्य बुद्धी के लिए बाबाने का हुआ है, न निश्चिन्त होते हैं, निश्चित विजय होते हैं, और नशे में रहते हैं, निश्चित हैं, कौन हमें साथ दे रहा हैं, किसने हमें अपना बनाया हैं, और हमें गहरा यान हैं, ये ट्रामा का समय कौन सा चल रहा हैं, बाहर मुसीबतें दिखाई पड़ती हैं, मेनत है पड़ती है लेकिन प्राप्ती हितनी उच है आज भी बाबा ने मुरली में याद किया कि उच पद पाने वाले बच्चे मेहनत बहुत करेंगे मेहनत से भी डरेंगे नए तो निश्चे बुद्धी बाप पर साथ कोंदेरा निश्चे बुद्धी अपने भविशे बर क्या वक्त आने वाला हमारा तुख कल्यान निश्चित ड्रामा में जो कुछ भी हो रहा है हमारे लिए कल्यान कारी है क्योंकि ड्रामा बाबा ने हम ब्रामनों के लिए कह दिया कल्यान कारी है ही है या तक बाबा ने एक मुरली में बच्चे राज से चलते टांग भी तूट जाए तो भी तुमारे मुख से निकलना चाहिए वहा बाबा वहा वहा ड्रामा वहा क्योंकि सूली से कांटा हो गया एक टांग टूटी बागी तो शरीर ठीक है और इसमें भी कितने पाप कट गए तो ये कुई ये गती का जियान जिसके अंदर सम्रितियों में रहता है उसका भय बाबाच्चूस लेता हमारे इसारे व्रित्तांते द्रोपदी का दिखाते इतनी बड़ी विपत्ती उसके उपर आई पीर हरन हुआ उसमें पुकारा और चीर मिला रक्षा हुई पाबा केते मैं भी तुमारी ऐसे रक्षा करता हूँ और उसमें एक बात बहुत महत्व पूर्ण है श्याम सब को भी धियान में रखने की है बाद में द्रोपदी ने पूछा थे भगवान आपने आने में इतनी देर क्यों कर दी मैं बुलाती रही तब भगवान ने उत्तर दिया द्रोपदी मैंने आने में देर नहीं की तुमें बुलाने में देर की द्रोपदी कहने लगी नहीं मैंने तो तुरंत आपको बुलाया उसको कहाई याद कर कैसे ही तुमारा चीर हरन होने लगा सबसे पहले तुमने कहाँ देखा सबसे पहले द्रोपदी ने अपने गुरुजनों की तरफ देखा गुरुजन थे ही दुश्मन की तरफ उन्होंने सिर जुका लिया कुछ नहीं कर सकते फिर अपने चाचा लोगों की तरफ देखा वो तो थे ही दुश्मन उन्होंने भी मदद नहीं की फिर अपने पतियों की गरव देखा उन्होंने भी आँखे नीची कर ली वो तो जुए में हार चुके थे ऐसे तुने चौता नंबर मुझे बुलाया और जैसे ही तुने बुलाया मैं भादा आया मैंने आने में देर नहीं की तुमने मुझे बुलाने में देर की है इसलिए अभी हमें ध्यान रखना है याद रखना है हमेशा कौन हमें साथ दे रहा है कौन हमारा है फिर कुछ प्रोसेस है निर्वे बनने के लिए उस प्रोसेस को हमें यूज़ करना है वो process क्या है उसको याद रखें वो process बाबा ने बताया है कि सबसे पहली बात है यह जो देहे सास लगी पड़ी है इसका जितना भान होता है उतना इसमें डर होता है चाहे मौत का डर है चाहे बिमारी का डर है चाहे अपिमान का डर है उसारा का सारा देहे भान के कारण से पैदा होता है इसलिए मीठा बाबा हमें शिक्षा देते हैं कि बच्चे देही अभी मानी होने की बहुत बहुत प्रेक्टिस करने की जरूरत है देह से न्यारा, सोल कॉइंशिस, जिसका आप भ्याव सु बाबा ने हैद्राबाद सिंद से बच्चों को बहुत कराया दादियां बताती है कि बाबा ने इतना हमें आत्मिक सिती का अभ्याव कराया हम हर काम करते आत्मा हो, आत्मा हो, आत्मा हो इन शरीर के अंगों से काम कर रही हूँ यह भ्यास करते थे, कोई भी आता सामने, ओम शांटी भी नहीं बोलना होता था, तब तक शुरू भी नहीं हुआ था, कोई भी सामने आता, उस्के मस्तक में शियोटी देखते, मुख से बोलते, हैद्रापास सिंध में, मन और दादी बताते थे, ब्याने जहाडू लगाती भी एक दूसरे को द्रिष्टी देती, आत्मा देखती, ध्यान में चली जाती थे, बाबा ने ऐसा आत्मित सिती का अभ्यास किया, जो बचाते हैं जब पार्टीशन हुआ, कितना आसुरुख्षा का वातवरण था, कितना भय का वातवरण था, 47 में पार्टीशन हुआ है, और अपना यग्य सन 1950 में पाकिस्तान से भारत में शिप्ट हुआ है, तो सोचो वो जो तीन वर्ष थे, उसमें क्या नहीं हुआ होगा, उस टाइम पर पार्टीशन में, जो भी गैर मुसलिम थे, या तो मार दिये गए, या भार्ट कर भारत में आ गए, या उनका धरम बदल दिया गए है, और अपना बाबा का यग्य कैसे वहाँ पर सुरक्षित था, दादियां बताती है, ऐसे टाइम पर भी, बाबा ने हमें आत्मा का जो पाठ पढ़ाया हुआ था, उसी से रक्षा हुई, एक बार, मुसल्मानों ने पूरी बिल्डिंग को घेरा लगा दिया, कि आज हम इनको भी जाकर मारेंगे, और दो उनके लीडर, नंगी तलवारे लेकर के अंदर आये, और ये सब बाबा की याद में दे से न्यारे होकर बैठ गए, बाबा से पूछा गया था, बाबा अगर वो लोग आएंगे क्या करना, बाबा ने का और कुछ नहीं करना, एक ही बात सूचनी है, कि मुसल्मान नहीं, मेरा आत्मा भाई आया है, बागी कहम बाबा करेगा, अब वो जो दो जिनने नंगी तलवारे लेकर अंदर आये, एक ने तलवार एक बहन की गर्दन पे रख दी, सारे बाबा की याद में स्टिल बैठ गएते, इतना साइलेंट, पहले तो हैरान हो गई है, डर नहीं रहे, भाग नहीं रहे, क्या हुआ, जब इम्मद करके एक बहन की गर्दन पे तलवार रख के बोलता है, कौन हो तुम लोग, सच सच बताओ, हिंदू हो या मुसल्मानों, वो बेहन ने बड़े प्यार से आँखियां उठाई, उससे नजर मिलाई, और आत्मा भाई देख कर केती है, भाई जान, हम खुदाई खिदमतगार हैं, दूसरे ने दूसरी बेहन की गर्दन पे रखी, पूचा, सच सच बताओ, नहीं तो मार देंगे, हिंदू हो या मुसल्मानों, वो बेहन कहती है, भाई जान, हम पाक लोग हैं, दोनों ही बार बागे, और बार जाकर के जो सारे बेटिंग को घेरा लगा के खड़े थे, उनको जाके बुला रहे, अपने ही लोग हैं, अरे पाग लोग हैं, अरे खुदाई खिदमतगार हैं, इनकी इफाज़त की जाएं, तेन साल उनकी तरफ से सुरक्षा मिली, जिनको लोग दुश्मन मानते थे, तो ड़ता कौन है, किसके अंदर सामने वाले के लिए दुश्मनी का भाव है, जो पहले ही सोच रहा है, कि ये मेरे को मारे नहीं, तो वो उनको माटता है जरूर, जो सोच लेगा ये मेरा कुछ न नहीं बिगाडेंगे, हम छोटे-छोटे थे जब गर से बाहर कहीं गली में खेलने निकलते थे, तभी डॉगी बैठा होता था, डड़ते थे, तो बड़े लोग हमको सिखाते थे, कि डॉगी अगर बैठा हो, तो हाथ ऐसे करो, ऐसे मुठी बंद करो, कंगो उठा अंदर क और फिर ऐसे मुठी बंद करो, फिर जाओ, फिर डॉगी नहीं काटता है, हम ऐसे करके ऐसे करते थे, डॉगी ते निकल जाते थे, और वो नहीं काटता है, उस टाइम तो हमें लगा कोई जादू या टोना होता है इसे जिस तो रभाव पड़ता है, ऑर आप समझाया, कि इ बात ऐसे करो या वैसे करो, लेकिन महतोपोर्ण बात है, अपने मन से डर निकल जाता है, अपने मन ये सोचने लगता है, कि डॉगी नहीं काटेगा, नहीं काटेगा, नहीं काटेगा, नहीं काटेगा, और उस तक मेसेज बहुंच लिया है, मैंने नहीं काटना, नहीं काटना नहीं काटना, ये भी मेसेज पहुंचता है, अग्यानी लोग भी इस बात को जानते हैं, थोड़े टाइम पहले टेंडीगर की पेपर में आया, किन के धरों में चोरियां ज्यादा होती हैं, रिसर्च की गई, जिन जिन के यहां चोरी हुई, उनके बहुतों के कई, ताइम त से गई ऑफिस यां कहीं आउटो स्टेशन, और उनके मन में ये डर लगता रहा, कहीं पीछे चोरी ना हो जाए, कहीं पीछे चोरी ना हो जाए, उनके हो जाती है, क्योंकि चोरों को मन से मेसेज पहुंच जाता है, कि यहां इनके यहां की जा सकती है, एक्सिडेंट पर भी उन्होंने रिकोर्ट निकाली, जो गाड़ी चलाते, कहीं न कहीं उनके मन में या उनके घरवालों के पीछे बाव बेटा रहता है, ज्यान से चलाना, कहीं मारना देना, ज्यान से चलाना, देखना, टक्रना लग जाए, उनका होता है, इसलिए कहावत है, जो डरता है, तो मरत तो हमें तो बागा ने ऐसी आत्मिक शिती दीए, जीते जी मर गए, ना देह अपनी, ना संबंधी अपने, ना पदार्थ अपने, ना दुनिया अपनी, अब डर किस बात का? सबीर दाजी ने भी लिखा है, जिस मर ने से जग डरे, मेरे हरते अनन्द, मर ने से इपाई ये, पूरण पर्मानन्द, जिस मर ने से लोग डरते हैं, मेरे हरते में अनन्द आता है, क्योंकि इस मर ने में अनन्द बहुत है, पर्मानन्द मिलता है, पर देहे से मरना होता है, देहे से मरना यानि बार बार ध्यान रहे कौन हूँ मैं आत्मा तु हूँ पर कौन सी आत्मा हूँ मास्क सरवशक्तिमान हूँ स्वयन सरवशक्तिमान की संतान हूँ मुझे तलवार भी नहीं काट सकती मुझे आग भी नहीं जला सकती और इस दुनिया के अभाव का अगर डर लगे मैं हो आत्मा हूँ जिसकी किस्मत को दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती जो मैंने करम कमाए हैं जो मेरी किस्मत में है आज का सारा जल भी जाए लेकिन मेरी डाल रोटी कोई छीन नहीं सकता इसलिए आत्मिक स्थिती निश्चिंतता पैदा करती है, हम सब की देर से न्यारी अवस्था और योगी स्वरूप का, बाप पर निश्चे के स्वरूप का बहुत सुन्दर यादगार है, वह है शंकर जी, शंकर जी का शरीर नीला, गले में सांप, बैठा शम्शान पे, सारी मौत के साइन है, सब कुछ अनकॉंफरेबल है, उसके बावजूद भी योगी है, लोग भगवान मानकर पूजा कर रहे हैं, ये पूजा देहित स्वरूप की नहीं, ठिती की पूजा है, ये हम सब ने जो स्थिती बनाई, जीते जी देहे से मर गए, तो देहे नीली, लिविंग डेट, देहे में हैं, पर देहे से लगाव नहीं है, गले में सांप, यानि वीशेले रिष्टेदार, गले में हैं, उनको पालना पढ़ रहा है, पर उनसे अटेजमेंट नहीं है, त दुनिया मेरे लिए जिन्दा है, या मरी एक बराबर है, एक बराबर है, तो बाबा ने इसलिए अमें सिखाया हुआ है, बच्चे इन आंखों से जो कुछ देखते हो, इन आंखों के सामने आग लग जाएगी, और हम उसके लिए तयार हैं, तो ये जो देह से न्यारी अव बहुत जबर्दस काम करती है, बहुत जबर्दस काम करती है, तो इस चीज पर हमें बहुत आटेंशन देना, जो देशे न्यारे पन की अवस्तह पर ध्यान देते हैं, वो बाबा की तरह अभ्यास करती है. जब भी याद में बैठो पहले दे से न्यारे बन पर quality time दो जल्दी से हम commentary करके बाबा से बात करने लग जाते है पुरी बात तो नहीं है लेकिन जल्दी वापिस आ जाते हैं जल्दी संसार समाचार में मन बुती वापिस जाने लगता है इसलिए समझो हमको एक घंटा अगर योग में बैठना है तो शुरू का पंदरा बीस मिनिट कम से कम अपने को देह से detach करो ठीक feeling लो इस सितारा ऊपर टॉप स्थान कर अलग जम करा और नेचे देह जो है कि पिघलती जा रहे हैं पिघलते पिघलते बस अकेला सितारा बचा देह जैसे की समाच तो गए और इस मैं में सितारा फील हो मैं में देह फील ना हो मैं हो बिंदू आत्मा शान, सविस्थ, शक्ति शाली तरो इस शक्तियों की अधीकारी और फिर देखो ती शरीर को दर्द है यह शरीर मर गया मुझे फरक नहीं पढ़ रहा है मैं अमर जोती बिंदू हूँ उड़ जाता हूँ अपने सितारों के देश और भगवान की केड़नों में हूँ उस प्यार के साजर की केड़नों की जोधी में हूँ यह फीलिंग जितनी गहरी होती जाती है उतना यह देह के खत्रे इसका भोजन, इसका मकान, इसकी चीजें खत्रे हैं यह तंग नहीं करते है जो हम पजिस करते है इस शरीर के नाम पर जिन चीजों पर अधिकार जमा के रखा हुआ जब देहे ही मेरी नहीं है तो फिर भाइड इस बात का है विछली पहली बात देह से न्यारपन दूसरी बात है बाबा का साथ का अनुभव बढ़ाते जो हाज बाबा का महवा के याद करू कुछ समय पहले भी वो मुरली रिवाइज होई है बाबा ने अव्यक्त मुरली में कहा था बच्चे बहुतों ने ये रिंग टोन भी बनाई हुई है जब भी मुश्किल आवे न दिल से कहना मेरा बाबा मेरा साथी आजाओ मदद करो और बाबा आजाएगा और हमको ये मालूम है जो भी अब तक बाबा के बच्चे बने हैं नए या बुराने हर एक को बाबा की मदद का अनुभव है कोई न कोई ताइम मुश्किलों में उन्होंने मैसूफ किया है कि बाबा की अनायास मदद अकारण कृपा ऐसी होती है तिल पिगल जाता है बाबा के प्रती हमें एहसान और शुक्रिया मानने लगते हैं पर गलती क्या करते हैं जो डर जाते हैं इन अनुभवों को याद नहीं रखते हैं अगर याद रखें तो निश्च बुद्धी हो जाएं कि अगो मेरा कुछ बिगड नहीं सकता है क्यों? क्यों कौन साथ दे रहा है? तो सरवशक्ति मान मेरे साथ है जैसे पीछे थोड़ा समय पहले अनुभव किसी ने सुनाया कि दो कुमारियां ते जा रही थी अज्यानी लड़की आथी राट्से में कोई ने अटक किया शराट्सी लड़के से बदमाश लोग से एक को उठा के ले गए और पुलिस में बात गए सब और पकड़े गए वो लोग पकड़े गए और दूसरी लड़की से ज्यांच कराई जई पता कराया गिया पता चला ये दो साथ थी ये अच्छा आओ तुम पहचान के बताओ ये वही है जिनोंने आसी बदमाशी की है उसने जोर लगाया पहचान लिया हाँ मैंने देखा था मेरी सेली को ये ही दोनों उठाके लेके जए थे अब उस लड़की ने उन दोनों बदमाशों से पूछा कि हम तो दो जेनी साथ थी आप लोगों ने उस पर अटैक किया मेरे बर्गियों नहीं किया मेरे को तो आप लोगों ने कुछ कहा ही नहीं और छोड़के जले गए और उसको आप जबदंसी उठाके ले गए ऐसा क्या कारण हुआ तो वो कहने लगे जो दोनों से कहते वो तो अकेली थी ये कहने लगी अकेली तो मैं भी थी कहते नहीं तुमारे साथ तो एक बुढ़ा अदमी चल रहा था तो हम उसके होते तुमें कुछ कह नहीं सकते थे उस लड़की ने अपना अनुभो सुनाया कि जैसे ही लड़कों को देखा और वो हनुमान चली सा पढ़ना चुरू हो गई पूरे निश्चे भुती के साथ उसको ये अंदर में निश्चे था ये हनुमान चली सा पढ़ने से रक्षा होती ये खतरा तक जाता तो देखो भगती मारग में भी ऐसा अगर भगवान साथ देता है भगतों को हम तो उसके बच्चे और बाबा ने खुद हमको ये फार्मूला दिया है कि बच्चे जब भी मुश्किल आवे ना दिल से कहना मेरा बाबा मेरा साथी आज़व और बाबा आ जाएगा पर शर्ट क्या है दिल से कहना बाबा मदद करने के लिए बांधा हुआ है और वर्तमान समय के इस असुरक्षा के दौर में एक काम एक अभ्यास हमको एक दिन में पांच बार जरूर करना है और वो अभ्यास है बाबा की किरनों से अपने शरीर के चारों तरफ एक सुरक्षा कवच बनाओ अपने शरीर के चारों तरफ एक सुरक्षा कवच बनाओ अपने संबन्धियों के चारों तरफ एक सुरक्षा कवच बनाओ पडोसियों के चारों तरफ एक सुरक्षा कवच बनाओ बाबा ने यहां तक कहा हुआ विनाश काल के द्रिश्यों का बर्णन करते हुए अव्यक्त मुद्लियों में यंत काल कैसा होगा जो बच्चे मेरी याद में होंगे, निश्चे बुद्धी होंगे उनकी रक्षा कैसे होगी, वो पहले शरीर छोड़ेंगे फिशे प्रकिर्टी का प्रकोप आएगा यहां तक बाबा ने इक बार का था, ऐसे निश्चे बुद्धी योगी बच्चों से दो फुट दूर बाड भी रास्ता बदल लेगी वो पहले आत्मा निकलेगी उनकी फिर बाड उनकी शरीर को ले जाएगी पहले आत्मा निकलेगी फिर भुकंप में एट बथर उनके उपर गिरेगा पहले निश्चे बुद्धी माना क्या भगवान हमारा साथी बच्चे तुम दुनिया वालों को कह देना हमें जगाता भी भगवान है हमें सुलाता भी भगवान है सिलाता भी भगवान है हमारे सब काम भगवान करता है तुम जब दुनिया वालों को ऐसे कहेंगे ना तो बावा ने बोला, लोग तुमारी बात मानेंगे नहीं, आसेँगे, भगवान तुमारे लिए खाली बैठाए, क्या? तो तुम उने हसकर बोल देना, हाँ, संगम युग पर भगवान हमारे लिए खाली बेठा, तुम उने कह देना, अंदर ऐसा निश्चे हो, बावा मेरा है, मेरे लिए है, और मेरे लिए खाली बेठा, गज और घ्रह की कहानी हमारी ही कहानी है, एक सेकेंड में कहते आ गया, कहते लक्ष्मी जी पोछती रही कहां जा रहे हो, कहानी तो कहानी होती है न, किते उन्होंने बोलना था हट थी के पास जा रहे हैं तो हा बोला उपर थी बोला नीचे यानि एक सेकेंड में नीचे आगे और गज थी ग्रहा से रक्षा कर दी हमें ही हैं गज ये ग्रहा रूपी चारो तरफ असरक्षा की भी बत्तियों का वतवरण है लेकिन निश्य बुद्धी तो साथ मिलता है भगवान हमारा साथी है तो साथी होंगे तो परिश सितियों से साक्षी अपने आप हो जाएंगे तो पहली बात आत्मिक सिति का धियान रखें जहे से न्यारा अपने आपको करते जाएं देभान डराता और दूसरी बात बाबा का साथ अपने साथ रखेंगे तो सरव शक्ती मान साथ होने से भगवान अपने आपंदल से निकल जाता तीसरी बात दो दिन पहले बाबा ने वर्दान में कहा इस बाब को प्रत्यक्ष करने के लिए क्या चाहिए निर्भाय अवस्था उसके साथ बाबा ने दो बहुत महत्तो पुर्ण शब्द यूज़ किये सच्चाई, सफाई और निर्भायता इस मल से आप बाब को प्रत्यक्ष कर सकते हो अब सच्चाई और सफाई ये दो शब्द अधर ने दादी जान की जी बहुत यूज़ करते रहे दादी कहा करते थे सफाई पहले या सच्चाई पहले सच्चाई और सफाई से आती है निर्भायता सच्च तो बिठो नच जो सच्चा है वो फुशी में नचता है तांच को आँच नहीं सच्चा कभी डरता नहीं जूट डराता है तो दादी कहा करते थे सच्चाई पहले या सफाई पहले तो दाड़ी कहती थी सफाई पहले क्योंकि सफाई के बिना सच्चाई आ नहीं सकती सफाई माना अंदर कुछ मेल है एरशा है, ग्वेश है, वेरविरोध है, आलस है लोग वरित्ती है, काम वरित्ती है जब तक ये सफाई नहीं है अंदर मेल है ये सच्चा बनने नहीं देती है लोग भी होगा ना, कुछ चिपा के रखेगा जूट बोल देगा कुछ चिपा के खाएगा जूट बोल देगा अलस ही होगा, आरा अलस काम करने का दिल नहीं कहेगा पेट दर्द क्यों कहां से आया पेट दर्द, अलस से आया था नहीं, जूट बुलवा दिया उसने, मोह वाला मोह वच जूट बोलता, बाते को की बताएंगे दूसरी अंदर मोह का केडा लगा पड़ा, काम वृत्ती वाला, वृत्ती दूशित है, तो सच्चे हो नहीं सकते देवान के कारण, और छोटे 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 विकारो की जो मेल है अंदर, वो हमें सच्चा बनने नहीं देती है, तो जब सफाई होवे अंदर की, तब सच्चा ही मुख पे आए, और निर्भायता से, ये तीन बातों में बाबाने का निर्भायता आएगी उससे, कौन सी तीन बाते, एक पुराने संसकारों की सफाई, पुराने संसकारों को छोड़ने की तकता जाएगी, उसमें निर्भायता आएगी, दूसरा संगठन में चलने में, तीसरा सकते ज्यान को प्रत्यक्ष करने में, निर्भायता आएगी, सच्चाई से और उससे पहले करनी पड़ेगी सफाई, क्यों पुराने संसकार नहीं बदलते, क् क्योंकि पुराने संस्कारों से भी लगा होता है, जब तक पुराना संस्कार हम छोड़ना न चाहें, वो छूटता नहीं है, जिसको बाबा केते हैं, छोड़ो तो छूटो, जैसे दिल से गहरी इच्छा पेडा होगी, मैंने बस पूरा शान्त हो जाना, क्रोथ नहीं, कुछ ह हो जाती, 65 डेज, अमरस वेला, हालस, नीन, खतम, जैसे गहरी इच्छा पेडा होती है, संस्कार छूट जाता है, बहुत बाड़ हमें अंदर कई बहाने पेडा होती है, जगर ये संस्कार छूट गया, तो लगता है उसके बिना चल नहीं सकेंगे, कोई-कोई को तो एक चा जाती है, जब तक उसको पाला हुआ, वो संस्कार पलता रहेगा, जब बाबा को अर्पित कर देंगे, बाबा ये संसकार आप ले लो, चुस्ती दे दो, मिलता है वापिस, मिलता है, परंतु अंदर सच्चाई और सफाई है, तो पुराने संस्कारों को छोडने में भी निर भैता आती है, निमित को सच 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 सुना देते हैं, ये मेरे से गलती हुई, आगे के लिए मदद मिल जाती है, तो बाबा ये चाहते हैं, कि बच्चों के अंदर इस तरह की सफाई आनी चाहिए, गुरु गरंत साब में भी ये वर्णन है, निर्भय, निर्वेर, कौन निर हो सकता, अपने दादियां पूरे वर्ड में भीना सिक्योरिटी गार्ड के घुमती रहती हैं, लोग हैरान होते हैं, एक देश का एक बड़ा व्यक्ति भी कहीं जाता है, तो बंदुक वाला साथ होता है, उनका बोजन चेक किया जाता है, और ये दादियां तो इंटरनेश दूसरी गाड़ी भी साथ नहीं होती है, एक ब्राह्मनी एक दोजने और चलपड से, क्यों? निर्वेर है, तो निर्भरे है, अगर मेरी किसी से दुश्मनी नहीं तो सामने वाला मेरे साथ दुश्मनी रख सकता नहीं, तो ये सफाई करनी है, क्लीन जिंग चाहिए, इसको क्लीन जिंग कहते है, तो काम क्या करना चाहिए, अपने को साथ साथ दिन का प्रोजिक्ट देना चाहिए, अगामी चार अफतों के लिए अपने आपको प्रोजिक्ट दे जो, कि ये पहले हफसे मैंने अपने लोग वृत्ती की सफाई करनी है, ये दूसरे हफसे छोटी छो जैनने से ये attachment हो जाती है। किसी को अपने कपडे से, किसी को अपने idea से बहुत 700 थीक दूसरे नहीं मैंने अपने attachment पर सफाई करनी है। चोटी-चोटी attachments, बड़ी तो और होती है, तीसरे हकते मैंने अपने स्वाद पर सफाई करनी है, उस पर काम करना है, जो चीज़ें बहुत स्वाद लगती है, वो पुरा आफता नहीं खानी है, सामने आजाए तो भी ऐसे, जैसे कि है नहीं, बिना स्वाद लगने वाली चीज खानी है, चोटे हकते मैंने अपने आलग की सफाई करनी है, तेस्ट उतना ही करना है, इतना बहुत आवश्यक है शरीर के लिए उसके अलावा active alert, यह जो सफाई का काम है, यह हमें निर्वे बनाता है, चोटी बहुत महतो पुरण बात है, वो है नश्टो मुहासिति, वो त अधर से यह समझ आ जाती है, कि इस विकार पर काम करना बहुत ज़रूरी है, बहुत करके हमने देखा है ब्राह्मन परिवार में, काम करते हैं पवित्रता पर बहुत अच्छा, स्रोध पर भी बहुतों ने बहुत अच्छा ध्यान दिया, आलग पर भी ध्यान दे देते हैं ज्यान की शुद्धी पर भी ज्यान दे देते हैं, मोह विकार पर बहुत करके attention कम होता, क्यों कम होता, यह बड़ा royal रूप लेके आता, यह मीठी माया है, एक होती है लोहे की जंजीर, एक होती है सोने की जंजीर, तो यह सोने की जंजीर बन जाता है, हमने समझा हुआ है यह फर्ज है हमने समझा हुआ है यह निभाना होता है बाबा बीटों कैसे है न तोड़ निभाना और निभाने के नाम पर हम कब मोह की जंजीरों में फंस जाते है भ्याने नहीं रहता है और मोह से जो मेरे पंची भाषा उत्पन होती है वो आत्मा को एक दम बेवस बना देती है, बाबा करते है बच्चे, अम्मा मरे तो भी अलवा खाओ, बीवी मरे तो भी अलवा खाओ, नीरमल शांता दादी एक बार का बताते है, जसोदा माता ने शरीत छोड़ा, तब नीरमल शांता दादी कलकटा में थे, केते बाबा ने मुझे पत्र लिखा, बच्ची निर्मल शिव बाबा केते हैं, अम्मा मरे तो भी अल्वा खाओ, बीवी मरे तो भी अल्वा खाओ, तुमारी अम्मा थी, मेरी बीवी थी, मर गई, दोनों अल्वा खाएंगे. सिती देखो, तिरव शबद नहीं है, लेकिन अंदर की सिती है, इसके लिए एक तैयारी करनी चाहिए, बहुत मदद करती है वो तैयारी, क्योंकि हमें मालूम तो है, ये सब कुछ छुटने का है, लेकिन उसकी तैयारी प्रैक्टिकल रूप से नहीं कर पाते हैं, तो अब से कुछ दिनों तक, रोज, दिन में चार-पांच बार, पहला काम करेंगे, इस शरीर को मरता देखेंगे, फील करेंगे आत्मायां से निकली, लाइट के शरीर में सुक्स मवतन में बाबा के पास गई, और उपर से नीशे धर्ती पर देखा, तो ये शरीर मरा पड इसके उपर सफेज चादर है, लाल फूल है, लोगों ने अर्थी उठाई और चमचान में ले जाके, इताप पर रखा जला दिया, उपर मैं खुश हूँ, राख भी नहीं बचाई, मैं खुश हूँ, दिन में चार-पांच बार देखो, चरीर जल गया, मैं फिर भी दूसरा अभ्यास करना है, अपने रिष्टेदारों को भी देखें, उनका भी शरीर पूरा हो गया है, मुझ से नहीं किसी संबंदी को बोलना भारत में अप्शगुन माना जाता है, लेकिन अंदर गी आंख से देखो, यह संबंदी जिससे अर्टी लगा हो गया, उसका शर पूरा हो गया, लाइट के शरीर में निकला और बाबा के पास खुश शरीर उसका जल गया, तो जितना ये अभ्यास करेंगे, उतना डर समास होता जाएगा, लेकिन इसमें ध्यान रखना पड़ता है, एटिकेट का, अपनी वानी को संबालना होता है, मुझ से नहीं किसी को बोलना होता, कि तुम शरीर चोड़ोगे, तो मुझे कुछ नहीं होगा, नहीं है ती भाशा नहीं हम बोलते हैं, अंदर से तयारी करते हैं, अप्षगुन भी नहीं सोचते हैं, कि ये चला जावे, नहीं, लेकिन आत्मा आमर है, ये तृष्य देखते हैं, और आत्मा से मे पिटाजी नई आत्मा भाई है ये कपड़ा है ये खतब हो रहा है ये बड़ी आयू वाला दिखता है ये अभी शरीर उतरेगा तो बेबी बन जाएगा ये तो अमरा आत्मा है तो देहे रूपी वस्त्र बदलने का द्रिश्य हमको बार बार देखनां अब आने वाले समय में एक और बहुत बड़ा भाई सब के पास आने वाला है वो है पांच तत्यों के आटेक का भाई और ईविल सूब्स के आटेक का भाई बहुत बढ़ने वाला है लाखों लाखों लोग इकट्टे शरीर छोड़ेंगे और शरीर छोड़ेंगे भी तो आप सब जानते हैं कैसे छोड़ेंगे करोना चाहे एतने लोगों को मार रहा है या नहीं मरने वालों की जिनती कम है परन्तु डरने वाले करोडों की संख्या में अर्बों की संख्या में सारी धर्ती कर भै का वातावरण है और ऐसे भै वाले वातावरण में अगर किसी को डिटेक्ट हो जाता है करोना तो कितना धरा हुआ होता है और उनमें से अगर किसी की देट्याग हो जाए तो कितने डरी हुई आत्माएं होंगी और आगे आने वले समय में तो आत्माएं देहे ज्याग देंगी परन्तु नेच्रल के लेमिटीज और पोल्यूशन के कारण ऐसे आलाद बन जाएंगे यागे गरब धारण करना ही सकेंगी और तडपती हुई आत्माएं त्राही ऐसे टाइम पर आप केवल उनको उस टाइम साकाश दो और वर्टेक्ट नहीं करें ऐसी बात नहीं है पूर्वत यारी चाहिए अभी से ही लंबे काल तक हमें पांच तत्वों को साकाश दे कर उन्हें मित्र बनाना है इन दुखी ये शान्त बिमार आत्माओं को साकाश दे कर कि उनको अपने पन की फीलिंग देनी है क्योंकि ये एक परम सक्ते है कि हम केवल एक दूसरे को इन स्थूल आंखों से नहीं पहचानते है इन स्थूल शरीरों से नहीं पहचानते है वर्ट तो में तू बिना शरीर के भी अत्मा अत्मा एक दूसरे को पहचान लेती है अगर हमने जी भर करके स्रिष्टी की दुखी अश्यान्त आत्माओं की इश्वर ये किरणों से पालना किये सुक्षान्ती का पुवित्रता का प्रकाश जी भर कर उन पर बरसाया है तो बिना देरे के भी ये आत्माएं हमारे पास आएंगी तो पैचान जाएंगी कि ये वही हैं जिनोंने हमें सुक्षान्ती की केड़ने दीथी वार नहीं करेंगी नमस्कार करेंगी ये तत्व भी पैचान जाएंगे ये हमारे मीत हैं बाड़ आएगी औरों को डुबो जाएगी आपको छोड़ जाएगी ये आपने जल तत्व की सेवा कीए होगी आपने धर्ती तत्व की सेवा कीए ये प्रिट्वी अंत तक आपको साथ देती रहेगी भुकंप में दबाएगी नहीं बाइव तत्व की सेवा कीए तो तुफान आपको नहीं पटड़ेगा नमस्कार करेगा तो ये प्रकृति दासी हो जाएगी पांच विकार भी सेवादार हो जाएगे अगर सहज भाव हमने भी कारूं का त्यार कर दिया तो तो इसलिए ये हालाद हमें डराने नहीं आएं लेकिन तैयारी करा के बाबा के और समीप लाने आएं तो इन पांच बातों के अलावा बाबा ने एक काम हमें दिया हुआ है कि बच्चे तुम्हारे लिए तो अभी वतनगार है ना तो तुम उपर रहो उपराम रहो एक अव्यक्त मुर्ली में बाबा ने कहा था बच्चे तुम इस धर्ती पर ऐसे रहो जैसे कि तुम यहां नहीं हो वतनवासी हो जाओ और वहां से नीचे देखो कैसे कट पुदली डांस कर रही है बार बार अपने को देशे नियारा कर सुख्षम वतन निवासी बाबा के सामने ले जाओ बाबा और मैं बाबा की लाइट और माइट मेरे अंदर समाती जा रही है और दोनों साथ वहां से इस धर्ती का चकर लगाते हैं चकर लगाते देशे नियारे फिर सितारों की दुनिया में उपर चले जाओ परम नाम में महां से आत्माओं के जाड़ के पूर्वजबन उसको साकाश देते पिर नीचे जर्ती के गोले तक केड़ने दो तो ये जो बतनवासी होकर रहना नीचे के सब डर और खत्रों से हमें बचा देगा जिसको कॉरंटाइन कहते है अजकल कि जिसको करोना आया है वो भी अकेले हो जाओ जिसने करोना से बचना है वो भी अकेले हो जाओ तो अकेले होना है अकेले आय, अकेले जाना, अकेले में, अकेले होकर उस अकेले बाप को यार करना, ये पांच केले खाने हैं हमको, एकांत का टेस्ट बढ़ाना है। और एकांत का टेस्ट बढ़ाते हमारा लंबे काल का एक अनुबव है, जितना आत्मा अंदर अपने सुख और आनंद की स्थिती में स्थित होती है, उतना बाहर का दुख अटक नहीं करता है। रियक्ट कर देना बड़े खत्रों से हमें सुरक्षित नहीं करेगा। बाते आज शोटी लगती है। एक नमक भी उपर नीचे हो गया जाल सब्जी में और हम इरिटेट हो रहे हैं। हम रियक्ट कर रहे हैं, वर्णन कर रहे हैं। आपको खाना नहीं बनाना था वगेरा नही यह वर्णन नहीं किया नमक कम में की ज़्यादा है। एक ही बात कहती थी यद्य प्रसादी। ममा ने कभी कोई बात पर रियक्ट नहीं किया। तो मैंसे क्यों करते हूं, वैंसे क्यों करते हूं। हर एक को प्यार से चलाया, अपार प्यार। अपार प्यार, बाबार के प् कि हमें दुख की फीलिंग नहीं देती है, क्योंकि दुख की फीलिंग, दुख आना जाए, उसका डर लगता है, जब सुख बहुत भरा होगा, तो दुख का डर नहीं लगेगा, इसलिए मेनत करने की अंदर एक लगन रेती है, तो अभी का समय ये जेता है, कि अगर बाहर लॉक डाउन है, तो घरों में भी खाली नहीं बेठों, अपने को समेच लो, अपने को बाहरी दृश्यों से लोक डाउन में ले आओ, आँखों पर तला लगाओ, ज्याद बार के दृश्ये मत देखों, काणों पर तला लगाओ, स हमा चार साथ दिन में एक बार थोड़ा सा सुनो या तो नहीं सुनो क्योंकि ये पांच चीजें हमारे अंदर जो information जो अंदर ले जाती हैं उसी के responses होते हैं डर के रूप में या खुशी के रूप में. पांच चीजें कौन सी? सुनना, देखना, बोलना और खाना, पीना. सुनना, देखना, पढ़ना, खाना, पीना. जो अंदर जाकर किस्थिती बनाता हैं सब कुछ नहीं सुन जाना हैं. जो देखते हैं साड़ा दिन मोबाइल देखे जाते हैं. No, आत सोने से पहले नहीं देखना, सुपे उचते ही टीन घंटा नहीं देखना. देखना भी तब है जब जarchy कारोबार हो, ऑतो जरूरी इंफर्मेशन हो तो नहीं तो प्全 और लगाता. ऐसे इपढवना भी उतना हैं, जितना ज़रूरी है. सुनना भी उतना है जितना जरूरी है खाने पर तो बहुत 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 चार अंडर लाइन से परेज बावा ने कल भी कहा देवता बनने वालों को खान पान की बहुत बहुत परेज रखनी कि योई नहीं चला लेना चल बहु के आत का खा लिया चल स्टेशन से डबल रोटी का लिया लाचारी हालत बोली बावा ने आज स्वाद के वश हम खा लेते चार्ज करके खाना बावा को भोग लगा के खाना बावा की याद में खाना ये निर्भैता की तकच पैदा करती ये चीज़, देते नियारा करती, पानी चार्ज करके पीना, बार बार पीना गुले, पर कुछ सेकेंड रुको, ट्रैफिक अंट्रोल कभी मिस न करो, अमरत वेला तो अगर अब भी भी मिस करते हैं, फिर और कौन सा समय आएगा परमानंद अंतर भरने का, जिनोंने अमरत वेला परमानंद चखा है, दिन में कौन सी माया उनको टरा सकेगी, जिनका कोई भी कारण से उपर या नीचे होता है, या मिस होता है, वो अपने उपर कृपा करें, अपने दोस्त बनें, ये जीवन अब केवल तपस्या के लिए है, सोने के लिए नहीं पैदा हुए है, खाने के लिए नहीं पैदा हुए है, शरील नौकर है, है आत्मा राजा तुम नौकर को पालती रहोगी क्या और ये नौकर तो धोखा दे जाएगा छोड़ जाएगा इसलिए इस नौकर से मेनत कराओ एक एक सेकंड का लाभ हमको उठाना है तो अपने उपर अटेंशन का पेरा हम लगा करके रखेंगे तो जरूर भै तो क्या ये ये भाज दरता जाएगा मन को धीरे धीरे शांत करते जाएं बहुत नहीं सुचना होता कोई भी बात भी करोना म को ऑगया तो फिर ये ओगया तो फिर वो हो गाई नहीं क्योंने ही ये सोचते हैं होगा ही नहीं आँकाser नहीं रखनी हैं जो नॉम्स मेलते हैं डिसिप्लें यह भी जो भी है, यह हम वालन हम करते हैं, परंतु दरते नहीं हैं, और जयदा सोचते नहीं हैं, तरी जान की बहुत बातों के लिए एकी उत्तर देते थे, डोंट थिंग, असोचता, नॉन जजजमेंटल, जजजमेंट्स ना निकालते रो, यह हो गया, तो वो हो गया, तो नहीं, निश्चे बुध्री, निश्चें तात्माएं हैं, बावा ने कहा था, जो बच्चे मेरी याद में मगन रहते हैं, उनके लिए सोचने का काम भी मैं क को मारे कान पुल के भाई भेने तो महारतियों से वले हुए हैं, दादियों की करम भूमें हैं, विजजई आत्माय हैं ही, पहले से ही तपस्वी हैं, बड़ी तपस्वनी दीदियां आपकी पालना कर रही हैं, बस विजई अषग, ओर विजई रही हैं। चलिए अभी जरा दो तीन मिनिट अंतर की यात्रा करते हैं लेट चलो अपने आपको अंतर जगत किया और ये बाहर का चमड़ा उतार दो चमड़े के भीतर जगमगाता ज्योती सितारा ज्यान से देखो बुद्धी टिकादो मस्तत के धाई एंच अंदर चमकने वाले ज्योती बिंदु पर इसे खेलता प्रकाश शान्त पवित्र पूरे सिर के अंदर प्रकाश मर गया बाज्यों में फेट से टांगों तक मुझ सितारे का प्रकाश पूरी देहे में ऐसे भर गया देहे प्रकाश की बन गई स्थोल काया एक छिलके जैसी है बस ये भी जैसे उतर गया छिलका एक प्रकाश की हलकी काया में जगमगाता बिंदु धर्ती का अकर्षन छोड़ जा रहा हूं उपर की ओदूर दिखाई पड़ता है बादलों में मेरा बाबा ज्यान जंदर्मामा प्रकाश में परिष्टा ब्रह्मा उनके मस्तत में जगमगाई ज्यान सूर्य श्योगाई महा ज्योति बिंदु ने प्रकाश में काया वला बिंदु बाब दादा के सामने गहरे प्यार की दृष्टी तेज केड़ने मुझे च्छू रही हैं मेरे मात पिता का प्यार वरस रहा है सरव शक्तिमान साथी है बाबा ने अपना हाथ आगे बढ़ाया मैंने बाबा के हाथ में हाथ दे दिया बच्चे मैं तुम्हारा साथ ही हूँ तुम्हारे सब काम मैं करता हूँ तुम चिंता मत करो जी बाबा जब आप साथ है तो दरने की क्या बात है बाबा का अनोखा आनंद दाई प्रकाश मेरे अंदल समा रहा है मुझे हलका बना रहा है बाबा का शक्तियों भरा वर्दानी हाथ मेरे सिर पर अनंत शक्ति अंदर समाती जा रहे है मैं निश्चिंत हों खुश्य हों बाबा का प्रकाश बरसने दो पन्दर समाने दो अंद आ अम शांती दीदी, बहुत-बहुत आपको शुक्रिया, बहुत-बहुत दिल से, हम सब वहनों की ओर से, माई वहनों की ओर से, बहुत अच्छा नभाव कराया, हम सब वहतर में पहुँच गए, और प्लास बहुत अच्छी थी, तभी को अच्छा लगा, आप दुबारा फिरा में चरूर चांत देंगे, अलुदी, मतुवन में मिलेंगे बाबा बुलाएगा, जी बिघा, ओम शांती जी ओम शांती औम शांती झाल